इदर हमास की टेकानों पर इस्राइल की वायू सेना के हवाई हमले जारी हैं इस्राइल की सेना ने गाजा पट्टी बे बंदरगाह को निशाना बनाया इस्राइल के इस हमले में गाजा बंदरगाह पर एक साथ बमों की बोचार होगे और सामने आएं वीडियो में इसराइल की फॉट गाजा के बंदरगाहा को तबहा करती दिखाई थी इस हमले के बाद समंदर के अंदर से दूएं का गुबार उटता नजर आया एक और तस्वीर में एक जाहाद आग के गोले में तबदील नजर आई हमास के लडाकों के हमले के बाद से इसराइल की सेना लगतार पर अटबार कर रही है जिसमें गाजाक में हमास के ठिकारों पर चुन चुन कर वार किया जा रहा है इसराइल की सेना ने गाजा के अंदर भोजन, इंधन और दवाओं की एंट्री रोग दी है इसलिए इसराइल की सेना ने गाजा के बंदरगाह को निशाना बनाया इसराइल की इस एर स्ट्राइक के बाद हमास की लडाकों की मुश्किले बढ़ गई है जिसके लिए उसने गाजा पटी को रात भर धमाकों से देहला दिया और बिना रुके गाज़ा पट्टी पर मिसाइले दाकता रहा हमास के हमले के बाद इसरेयल ने गाज़ा पट्टी को चारू तरफ से घेर लिया और हमास के लडाकों को एक पल भी चैन की सांस नहीं लेने दी और गाज़ा पट्टी रात भर धमाकों से दहलती रही गाज़ा पर रात में हुए हमले की जो तस्वीरे सामनी आई उनमें एक में तो इतना जोड़दार धमाका हुआ कि पूरा का पूरा गाज़ा शेहर थर्रा गया वहीं एक दूसरे वीडियो में रात में एक के बाद एक कई धमाके होते दिखे जिसने रात के अंदेरे और सननाटी दोनों को खत्म कर दिया एक धमाका तो इतना जबर्दस था कि कान के पर्दे फट जाए इस्रेल पर हमास के हमले के बाद गाज़ा पटी के लोगों की हर राट डर के साहे में गुजरी इस्रेल के घाज़ा पटी पर रात के अंदेरे में इतने रॉकेट दागे की घाज़ा शेहर की सुबा भी काली हो गई इस्रेल के घाज़ा पर रात में किये गए हमले की जो तस्वीरे सामने आई उन्हें देखकर लगा कि किसी ने एक साथ आस्मान में खुब सारे पठाके फोड़ दिये हो जो लगातार गाजा पर गिरते रहे और वहां धमाकू की गूंच सुनाई देती रही इसरेल पर हमास के भीशन हमले में आजिंटीना को भी नुकसान उठाना पड़ा गाजा पठी में इसरेल के हवाई हमले में फिलिस्तीन के तीन पत्रकारों की भी मौत हो गई और बताया गया कि वहां एक इमारत को खाली कराने के दौरान तीनों पत्रकार पूरे घटनाक्रम की कवरिज कर रहे थे तभी इस्रेल की सेना ने घाजा पट्टी में एक के बाद एक ताबरतोर बंबारी कर दी जिसमें फिलिस्तीन के पत्रकार सईद अलतवील, हिशाम अलनवाजा और मुहमद सबा की मौत हो गई